Hello friends, welcome to my channel. Friends, pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं के शरीर में काफ़ी सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जिसके वजह से उन्हें बहुत सारी समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। उन्हीं में से है गर्भावस्था के दौरान मतली और उल्टी होना। pregnancy के पहले तिमाही में गर्भवती महिलाओं में ये समस्या देखने को मिलते हैं। इससे क्या संकेत मिलते हैं, ओल्ड वाइफ्स टेल्स इसके बारे में क्या कहती हैं, सारी जानकारी वीडियो में दी जाएगी। वीडियो में एंड तक बने रहें। गर्भावस्था में मतली और उल्टी आमतौर पर गर्भावस्था के नवे सप्ताह से पहले शुरू होती है। ज़्यादातर महिलाओं में ये गर्भावस्था के चौदहवें सप्ताह तक ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन कुछ महिलाओं में ये कई हफ्ते या महीनों तक रह सकते हैं। कुछ महिलाओं में तो ये पूरी गर्भावस्था के दौरान रहती है। वैसे तो गर्भावस्था में उल्टी आने के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे गर्भावस्था के दौरान हार्मोन के स्तर में उतार चढ़ाव की वजह से उल्टी हो सकती है। जैसे गर्भावस्था की शुरुआत में एस्ट्रोजन हार्मोन बढ़ जाता है, जिससे उल्टी जैसा लगने लगता है। वहीं एचसीजी हार्मोन का स्तर भी बढ़ जाता है, जिससे पेट और आंतों पर सीधा असर पड़ता है। वहीं गर्भ में यदि एक से अधिक भ्रूण पड़ रहा होता है तो भी साढ़े तीन महीने की pregnancy के बाद भी उल्टियाँ होती रहती हैं। गर्भ निरोधक गोली का सेवन करने से या कच्चा अधपका खाना खाने से या बिना धुले हुए फल और सब्जियां खाने से भी ये बीमारी आपको ज़्यादा परेशान कर सकती है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन पाचन तंत्र की एक्टिविटी को धीमा कर देते हैं, जिससे भी मतली और उल्टी आ सकती है। pregnancy में अक्सर सीने में जलन के साथ उल्टियाँ होती हैं, जो कि pregnancy में सामान्य है। आपको इससे घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। कुछ घरेलू उपाय अपनाकर आप इससे राहत पा सकती हैं, जैसे संतरे की ताज़ी और तीखी महक नाक के संपर्क में आते ही मतली से राहत मिल सकती है। इसके लिए आप क्या कर सकती हैं कि एक चम्मच संतरे के छिलके का पाउडर लें और इसे चूसें और थोड़ी देर बाद एक कप संतरे का जूस पिए। जब भी आपका जी मिचलाए या बेचैनी हो तो आप ऐसा कर सकती हैं। डिहाइड्रेशन से बचें। दिन में कम से कम आठ गिलास पानी ज़रूर पिए। थोड़ा थोड़ा पानी पीकर देखें कि आपका पेट इसे सहन कर सकता है या नहीं। इसके अलावा एक कप गर्म पानी में अदरक को 10 मिनट के लिए भिगो दें, फिर उसे छान कर उसमें शहद मिलाकर चाय की तरह धीरे धीरे पिएं। इसी तरह आप सौंफ की चाय भी पी सकती हैं। नींबू पानी में शहद मिलाकर ले सकती हैं। सेब का सिरका और शहद ठंडे पानी के साथ ले सकती हैं। इन उपायों को अपनाकर आप मतली और उल्टी जैसी समस्या से राहत पा सकती हैं। pregnancy में उल्टी होना इस बात को दर्शाता है कि आपकी pregnancy एक स्वस्थ pregnancy है। ओल्ड वाइफ्स टेल्स की माने तो पूरे pregnancy के दौरान उल्टी होना मतलब लड़की और कम उल्टियाँ होना या ना होना ladka hone ke sanket माने जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इनका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है। मैंने आपको कारण बताए हैं कि pregnancy me ulti होना आम बात है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।